दोस्तों स्वागत है आप सभी का Apps Point में। आज हम सीखेंगे अगर whatsapp पर वॉइस मैसेज सेंड नहीं हो रहा है तो उसे कैसे ठीक करेंगे। दोस्तों whatsapp पर यहाँ पर एक वॉइस का बटन होता है, इस पर इस तरह से दबाते हैं, ऊपर की साइड में ले जाते हैं और जो भी हम बोलते हैं वो रिकॉर्ड हो जाता है और यहाँ से हम इसे सेंड कर देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है,
वो रिकॉर्ड हो जाता है।
तो इस तरह से अगर आपका मैसेज सेंड नहीं हो रहा है, यहाँ पर कुछ और ऑप्शन आ रहा है, तो इसे कैसे ठीक करेंगे, यही जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। मेरे पास दो मोबाइल है, यहाँ पर इस मोबाइल में ये प्रॉब्लम आ रही है, तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूं ओपन करके। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस पर मैं क्लिक कर रहा हूं तो यहाँ पर इस तरह का एक ऑप्शन आ रहा है और वॉइस रिकॉर्डिंग का ऑप्शन नहीं आ रहा है, यहाँ पर दूसरा ऑप्शन आ रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इसे कैसे ठीक करेंगे यही जानकारी इस वीडियो में मैं आपको दूंगा, तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना। तो यहाँ पर दोस्तों आपको तीन तरीके मिल जाते हैं, ठीक है। एक तो यहीं से आप कर सकते हैं, आपको माइक्रोफोन की परमिशन इसे ऑन करना है। जाने अनजाने में गलती से माइक्रोफोन की परमिशन हमसे ऑफ हो जाती है तो ये ऑप्शन यहाँ पर आता है। जैसे यहाँ पर हम क्लिक कर रहे हैं तो ये बोल रहा है हमें कि हमें माइक्रोफोन की परमिशन देना होगी whatsapp को, तो यहाँ पर हम कंटिन्यू कर पाएंगे, ठीक है। कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से यहाँ पर आपको परमिशन का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऊपर वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है, तो यहाँ पर आपकी जो सेटिंग है वो चालू हो जाएगी और आप वॉइस मैसेज सेंड कर पाएंगे। लेकिन अगर इस तरह का ऑप्शन आपको नहीं दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर मैं आपको दूसरा तरीका बता देता हूं। यहाँ पर आपको क्या करना है, whatsapp पर एक सेकंड के लिए दबाना है, तो इस तरह से यहाँ पर बहुत सारी सेटिंग आ जाएगी। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ऐप इन्फो, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐप इन्फो लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है। तो इस तरह से यहाँ पर whatsapp की जो सेटिंग है वो आ जाएगी। अब यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी परमिशंस, आप देख सकते हैं, आपको इसे ओपन करना है। इसे ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आ जाना है माइक्रोफोन। आप देख सकते हैं यहाँ पर not allowed लिखा हुआ है, इसके नीचे जो भी ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं इनकी परमिशन हमने whatsapp को नहीं दी है। तो यहाँ पर आपको माइक्रोफोन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इसे क्या करना है, अलाउ पर क्लिक कर देना है। जो पहली वाली सेटिंग है आपको इस पर इसे सेट कर देना है, तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर whatsapp को मैं ओपन करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है, यहाँ पर वॉइस मैसेज रिकॉर्ड हो रहा है और सेंड भी हो रहा है। तो इस तरह से इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको ये सेटिंग इस तरह से दबाने पर नहीं मिल रही है तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आ जाना है और यहाँ पे आपको ऐप वाली सेटिंग ढूंढ लेना है। आप देख सकते हैं ये रही ऐप्स वाली सेटिंग, आपको इस तरह से इसे ओपन करना है। यहाँ पर आपको whatsapp मिलेगा, whatsapp पर क्लिक करेंगे तो यही सेटिंग यहाँ पर आ जाएगी। आपको परमिशन में आना है और यहाँ पर आपको जो माइक्रोफोन की परमिशन है इसे आपको यहाँ पर अलाउ पर सेट कर देना है पहली वाली सेटिंग पर, तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर अभी भी आपको ये दिक्कत आ रही है तो आप हमें कॉमेंट करके बता सकते हैं, हम आपकी हेल्प जरूर करेंगे। अगर आप आगे भी ऐसी ही वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट कर दो। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में।
अगर आप आगे भी ऐसी Video देखना चाहते हैं तो अभी।
Thank you.